तमाड़ से लगातार दो बार निर्वाचित होते आए और आगे भी हमको लगता है कि कई बार जब भी चुनाव लड़ने का मौका मिलेगा तो विजयश्री इन्हीं के माथे पे रहेगा। विकास सिंह मुंडा जी, आज हम लोग जिस बात को लेकर आपके समक्ष आए हैं वो बहुत महत्वपूर्ण बात है। आप लोगों ने देखा ही होगा कि खूंटी संसदीय क्षेत्र में जब चुनाव की घोषणा हुई, प्रत्याशी के नाम की घोषणा हुई, तो प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और जो अभी भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष, उन्होंने राजा पीटर जी से, और राजा पीटर जी एक सजायाफ्ता हत्यारे हैं और श्रद्धेय रमेश सिंह मुंडा जी के हत्या में मुख्य षड्यंत्रकारी के तौर पर चिन्हित हुए, उनसे समर्थन मांगा और राजा पीटर जी ने उनका भी समर्थन कर दिया। अब बताइए कि उसी मामले में एक अन्य अपराधी भी है, उन पर भी सजा आई, कुंदन पाहन जी। बाबूलाल जी उनसे क्यों कतरा रहे हैं, क्यों नहीं समर्थन मांग रहे हैं? क्योंकि अब तो हत्यारे, चोर चुहार, 2900 बलात्कार के आरोपी, जिसके चुनाव प्रचार में माननीय प्रधानमंत्री जी भी गए और पूर्व की भांति जैसे मेहुल चौकसी, नीरव मोदी, विजय माल्या को जो पैसे ले लिए थे इस देश से, उनको विदेश भगाया, इनको भी सेफ पैसेज देते हुए जर्मनी भगा दिया, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा का मालिक तो भारत सरकार है।
उनको वीजा जर्मनी से मिला। ये कंसर्न हमको लगता है कि भारत सरकार के जो विदेश मंत्रालय है उसको भी है, बिना उसके कंसर्न का तो नहीं मिला होगा। तो ऐसे लोग अब चुनाव का प्रचार कर रहे हैं। वहां के जो प्रत्याशी हैं खूंटी लोकसभा क्षेत्र के, आप सब जानते हैं, मैंने लगभग 2-2.5 वर्ष पूर्व आप लोगों से बुंडू के अंचल में 1400 एकड़ जमीन का मामला उठाया था, जो पवन बजाज से सीधा सीधी जुड़ा हुआ था। और ये पवन बजाज अर्जुन मुंडा के साथ में, अर्जुन मुंडा जी के साथ उनका एक गहरा रिश्ता है। ये मुद्दा भी है वहां पर। वहां के तो लोग पूछ रहे हैं कि आप पिछले चुनाव में बोले थे जनजाति के संबंध में, आपने अपना काम तो कर लिया, बाकियों को क्यों छोड़ दिया? क्योंकि रघुवर जी ने तो हमको लगता है कि 15-16 कम्युनिटी को बोला था कि हम एसटी का दर्जा दे देंगे। तो ऐसे लोगों के खिलाफ आज हमारी लड़ाई है। खूंटी साधारण इलाका नहीं है, वो भगवान बिरसा मुंडा का इलाका है, वो पूरा इलाका मुंडा खुटकटी का इलाका है। मुंडा खुटकटी लैंड में 1400 एकड़ जमीन की लूट भाजपा के नेताओं द्वारा किया गया। ये बहुत गंभीर सवाल है और ये सवाल विकास मुंडा जी ने जब उठाया तो कोई जवाब नहीं आया।
वहां मुंडा स्वाभिमान की लड़ाई है, jharkhand के आदिवासी की अस्मिता की लड़ाई।
कमाल करते हो जी, बच्चे घूमने की इतनी जिद कर रहे हैं और तुम हो कि तुम्हें फुर्सत ही नहीं मिल रही।
अब इतनी गर्मी में जाए तो जाए कहां? इस गर्मी में मस्ती और फन का आ गया है परफेक्ट डेस्टिनेशन वाइल्ड वादी, जहां है water park, bird park, flower park, trampoline park, amusement park, 250 feet लंबा जिप लाइन और क्रिकेट स्टिमुलेशन का खूबसूरत नजारा। वाइल्ड वादी, 10 माइल चौक, रांची। वाइल्ड वादी यानी अनलिमिटेड फन और अनलिमिटेड मस्ती।